नमस्कार, सत्तर फेबुरु आरी, आजनो दीन महिमा जे कृष्ण मुर्तिनी पुणियते थी विश्वमा अज्यात्मनो प्रभाव पाड़नार भारतिय दार्शनिक जे कृष्ण मुर्तिनो जन्म इस विशन अधार्शो पंचानुमा दक्षिन भारतना मदनपल्ली गाम मा थयो हतो डोक्टर एनी बेसंटे तेमने शिक्षण माटे पसंद केरा विश्व बर्मा पत्रायली थियो सोफिनी संस्थाव मानी एक ओर्डर ओफ द स्टार इन्द इस्टनु अज्यक्ष्पद जे कृष्ण मुर्तिने तारूनिया वस्था माज अपायू परन्तु जीवननी अंतर जोतिना दर्शन करी चुकेला कृष्ण मुर्तिये आ पदनो त्याग करी इंगलेंड अमेरिका अने भारत मा तेमने एवी शिक्षण संस्थावनू निर्मान केरू के ज्या विज्जार्थियो संयम सर्वांगी शिक्षण मा रस केलवे प्रुष्ण मुर्तिये व्यापक अर्थमा शिक्षण शाष्त्री हता तेवो केता मात्र पुस्तकोनू शिक्षण बरोसा पात्र नथी परोसो अंतर माथी आओओ जोईए मान्वी मात्र सत्यनो अनुयाई छे सत्य द्वारा समजन प्राप्त थाई छे सत्य शोदू हई तो कुंठित मन्नी सिमा ओथी पार जवु जोईए तेवो कोई नी पन कंठी बांधवानी ना पाडता हता पोता नी पन नहीं तेमना भाषणों, समवाद, पत्र, रोजनीशी ए सगलू सित्तेर पुस्तकों मा समाविष्ट छे शिक्षण अने संसकार परना एमना ग्रंथोये विश्वभरना बवधिकोंने एक नवोज राह चिंजो हतो तेमने जीवननी मुक्त अने परम दिशानू बयान करती प्रसाद प्रेरित कविताओ लखी छे विश्वभरना महान दार्शनिक जे कृष्ण मुर्तिनू नियवू वर्षनी जैफवये तारिक सत्तर फेबुरु आरी उग्णिसो शाहसी ना रोज अउसान थता जगते एक म नहान आत्मगनानी विभूती गुमावयानो घेरोशोक अनुभवयोग हैं अलिखाज चाहस एक अलिवानीजलन नसाम और्जी रimore्यनाय के एक पताव मन हमने ऐसाफूफ गीज चैवेटीन सथब हाव जारा विश्या वीज खाओं भी यहीच इंगाज़गनों जारैं So if you don't change, what are the consequences of it? You will be national, nationalistic, you will be tribal, insular, isolated, and therefore having no relationship globally, fighting, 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 building up more and more armaments to destroy each other. Now, why don't you, if you are at all serious in this matter, why don't you ask yourself that question? Why am I a human being who has been through all this? Why haven't I changed? What would be your answer? Either you are not serious, you want to live a very, very superficial life, and that superficiality temporarily satisfies you, or you really don't care. As long as you have immediate pleasures, immediate satisfactions, you really don't care. You don't care for your children if they are murdered, if you really have no deep love, affection for them. If you had, you would prevent all wars. So, apparently, none of these things mean anything to you. or probably you are so deeply conditioned psychologically, of course, we are biologically conditioned, that's a different matter altogether, but psychologically conditioned, and one is not aware of it. And unless there is freedom from that conditioning, we will go on this way.